Hello guys, welcome to my channel mysterious tech G and t में। और इस वीडियो को शुरू करने से पहले
इस वीडियो के स्पॉन्सर है YeLo App. इस ऐप में आपको सारे टाइप्स के credit cards और कैश लोन्स मिल जाएंगे। आपको किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड चाहिए, चाहे वो एसबीआई का हो, चाहे एचडीएफसी का हो, चाहे आईसीआईसीआई का हो, चाहे कोटक का हो, हर टाइप के कार्ड मिलते हैं। ट्रैवलिंग, शॉपिंग, प्लेटिनम, सारे क्रेडिट कार्ड आपको देखने को मिल जाएंगे और बहुत आसानी से। वैसे आपको बैंक में बहुत टाइम लगता है, पर यहाँ से आपको बहुत आसानी से मिल जाएंगे। आप कैश लोन्स भी आप मिल सकता है आपको दो लाख तक का बहुत आसानी से गाइस, और वही बहुत कम इंटरेस्ट रेट पे। तो आप इस ऐप को चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने इसकी लिंक दे रखी है। अगर आपको भी कैश लोन चाहिए बहुत आसान बहुत आसान किश्तों पे आप यहाँ से ले सकते हैं, और क्रेडिट कार्ड चाहिए तो यहाँ पे बहुत आसानी से आपको मिल जाएगा। तो इस ऐप को आप चेक कर सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक प्रोवाइडेड है।
और गाइस आज Redmi note 5 Pro users के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ निकल के आ चुकी है। और गाइस ये तो थोड़ा पहले ही अपडेट आ चुका था, पर आज ऑफिशियली सबके लिए रोल आउट होना शुरू हो चुका है। और जिसके पास अभी तक नहीं आया है तो लिंक के थ्रू आप इसे कर सकते हैं, क्योंकि लिंक के थ्रू भी आप अनलॉक कर दी गई है, ब्लॉक नहीं है वो लिंक। आप आराम से इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। जिसके पास अभी तक ये अपडेट नहीं आया है, मेरे पास भी आ चुका है ऑफिशियली, मैं इसे डाउनलोड कर रहा हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो 10.2.1.0। तो ये गाइस काफ़ी अच्छी बात है, पहले से ही निकलना शुरू हो चुका था, पर तब कुछ रैंडम यूजर्स को मिला था और लिंक के थ्रू भी आप नहीं कर सकते थे क्योंकि Xiaomi ने इसे ब्लॉक कर दिया था, लिंक के थ्रू आप नहीं कर सकते थे। पर अब आप लिंक के थ्रू आसानी से कर सकते हो। अगर आपने वो रोम पहले से डाउनलोड कर रखी है तो आप वो आसानी से इसे कर सकते हो। आपको पता है वो मेथड थ्री डॉट्स पे क्लिक करने वाला, मैनुअली अपडेट करने वाला मेथड, उसी से आपको करना है। अगर आप 10.0.6.0 पे हो तो OTA से करो, अगर और, और किसी वर्जन पे हो तो full rom वाले से कर सकते हो। वो बिल्कुल सही लिंक है, बिल्कुल भी बेकार लिंक नहीं है। तो देख सकते हो इसमें कुछ आपको बग्स फिक्सिंग देखने को मिल जाते हैं। एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच, एयरफोन का जो आइकन था बहुत बार शो नहीं होता था, स्क्रोलिंग स्क्रीनशॉट में प्रॉब्लम आती थी और रिटर्न बटन में कुछ प्रॉब्लम थी। और उसके बाद गाइस और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें सही करी गई है। फिंगरप्रिंट कभी का काम नहीं करता था कॉल के समय पे, और स्क्रीन रिकॉर्डर भी गाइस अपडेट कुछ करा गया है इसमें। मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा फुल चेंज लॉग वाली वीडियो में और फुल रिव्यू वाली में कि इसमें क्या क्या new फीचर्स आए हैं, क्योंकि इसमें गाइस बहुत सारे new फीचर्स आए हैं। तो मैं आपको सारी चीज़ें बता दूंगा, उसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन पता लग पाए। तो आज शाम तक या कल सुबह तक आपको फुल चेंज लॉग वाली इसकी वीडियो पक्का मिल जाएगी। और गाइस वो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं उसको आपको चार सारी चीज़ें बताऊंगा उस वीडियो में, तो इसलिए यार आप इंतज़ार करना उस वीडियो का, उसके बाद ही से इंस्टॉल करना। तो देखते हैं इसमें क्या साउंड का बग फिक्स होगा और बैटरी ड्रेन ठीक होगा या नहीं। तो गाइस आज की वीडियो यहीं तक ही थी, और आप लिंक से भी अभी फिर से कह रहा हूँ आप इंस्टॉल कर सकते हो आसानी से। और वीडियो पसंद आएगी यार तो एक लाइक तो करना ही करना, साथ में यार मेरे चैनल को यार सब्सक्राइब कर देना। सो thank you guys हमारी वीडियो देखने के लिए।